अब मैं वीडियो में पढ़ रहा हूँ, practical I am confuse.
Hello everyone, तो ये जो स्टार्ट कर रहे हैं आज से वो किसके लिए है? स्पेशली delhi police, but किस delhi police के लिए होगा ये, delhi police constable जो भी चल रही वैकेंसी। ओके, बट ये और कहाँ यूज़ किया जा सकता है? कोई भी कांस्टेबल जॉब हो, किसी भी स्टेट का हो, यूपी में भी अभी आने वाली है वैकेंसी, कुछ दिनों में आने वाली है। अभी मैंने न्यूज़ में देखा था कुछ दिन पहले कि आने वाली है वैकेंसी, वहाँ पर भी पाँच छः हज़ार की वैकेंसी आने वाली है। और किसी भी स्टेट का हो या कोई लोअर लेवल के एग्जाम्स हो या आपका tier one C G L tier one तक का इसमें कवर हो जाएगा। ओके, जो हम आज से स्टार्ट करेंगे। दूसरा, ये जो dsssb के एग्जाम्स होते हैं ये भी पूरा कवर हो जाएगा इसमें। ओके, तो आज हम जो टॉपिक स्टार्ट करेंगे वो कौन सा टॉपिक होगा? Time and work. Time and work, ठीक है। हिंदी में इसे क्या कहते हैं? टाइम समय, और इसे क्या कहेंगे? कार्य। ठीक है। टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन को सॉल्व करने के कितने कितने तरीके हो सकते हैं? थ्री टाइप्स हो सकते हैं। तीन तरीके से हम करते हैं। अब वो हम कहाँ कहाँ यूज करेंगे वो मैं बताऊंगा, तीनों में बता देता हूँ आपको कौन कौन से होते हैं। मान लेते हैं ए कोई बंदा है, ये किसी काम को टेन डेज में करता है, बी ट्वेंटी डेज में करता है, और सी कितने दिनों में कर रहा है भाई? सी कितने दिनों में कर रहा है?
Thirty
thirty या फिफ्टी मान लो, फिफ्टी ले लूँ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं। तो एक होता है फ्रैक्शन मेथड, ये क्या लिखा हुआ? डेज लिखा हुआ कि ए टेन डेज में कर रहा है किसी काम को, we B twenty days में और सी फिफ्टी डेज में कर रहा है। A can do a work in ten days and B can do the same work in twenty days and C can do the same work in fifty days. In how many days A B C together can do the same work?
eighty days.
तो इसे हम तीन मेथड से कर सकते हैं। पहला क्या है? Fraction method. Fraction method fraction method में क्या होता है, हम मान लेते हैं कि हमारा जो टोटल वर्क था वो कितना था? वन था। ओके, फ्रैक्शन मेथड में क्या होता है कि हम टोटल वर्क को कितना मान लेते हैं? वन मान लेते हैं। अगर वन है टोटल वर्क, टोटल वर्क हमारा कितना है? वन। जो हमारा पूरा का पूरा काम था वो कितना था? एक था। तो इसने दस दिन में पूरा काम कर लिया, मतलब पूरे एक काम को इसने दस दिन में कर लिया, तो एक दिन में कितना काम करेगा?
एक दिन में ये कितना काम करेगा? अगर पूरा काम दस दिन में होता तो एक दिन में वन बाई टेन कर लेगा। अगर ये पूरा काम बीस दिन में करता है तो ये कितना करेगा, वन बाई ट्वेंटी करेगा। और ये पूरा काम फिफ्टी डेज में कर रहा है तो ये एक दिन में कितना करेगा, पचास करेगा। ओके, अब क्या करना है, इन तीनों को आपको प्लस कर लेना है। प्लस कर लोगे, उसके बाद क्या करोगे, वन को डिवाइड कर दोगे जो आएगा प्लस करके, क्योंकि ये जब प्लस करोगे तो इन, इन तीनों का एक साथ एक दिन का काम आ जाएगा, वन डे का वर्क आ जाएगा। उसी को हम क्या कहते हैं, एक दिन का काम आ जाएगा। अब उसी को हम क्या कहते हैं, उनकी इफिशियंसी कहते हैं। अब तीनों की इफिशियंसी एक दिन की काम आ गई, मान लेता हूं मैं, चलो अभी मैं उसे बता रहा हूँ वो चीज़, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, फ्रैक्शन मेथड। दूसरा मेथड क्या है, ये हो गया फ्रैक्शन मेथड। जो दूसरा मेथड है उसे हम क्या कहते हैं, percentage method. Percentage method percentage method में क्या होता है, हम अपना टोटल वर्क कितना लेट करते हैं कि ये हमारा टोटल वर्क है वो कितना है, हंड्रेड परसेंट। बात आई समझ में कि हमारा जो टोटल वर्क है वो कितना है, हंड्रेड परसेंट है। अगर टोटल वर्क हंड्रेड परसेंट है तो एक दिन में कितना काम करता होगा, टेन डेज में हंड्रेड परसेंट काम कर लेता है, तो एक दिन में कितना करेगा, हंड्रेड परसेंट को टेन से डिवाइड कर लेंगे, हमारा कितना आ जाएगा कि एक दिन में टेन परसेंट काम कर रहा होगा। ये कितना कर रहा होगा, बीस काम कर रहा है तो ट्वेंटी से डिवाइड कर दो कितना आ जाएगा, फाइव परसेंट काम कर रहा होगा एक दिन में। और अगर ये फिफ्टी डेज में टोटल हंड्रेड परसेंट काम कर लेता तो एक दिन में कितना करेगा, फिफ्टी से डिवाइड कर दो तो टू परसेंट। तो एक दिन की इनकी एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, इनको प्लस कर लोगे, दस और पाँच पंद्रह तो सत्रह, सेवनटीन आ गया, सेवनटीन से हंड्रेड को डिवाइड कर लोगे, हंड्रेड बाई सेवनटीन क्या आ गया कि हंड्रेड बाई सेवनटीन डेज में टोटल काम कर सकते हैं। ये बस एक एग्जाम्पल है, बाकी हम कहाँ कैसे यूज करेंगे वो हमारे क्वेश्चन पर डिपेंड करेगा, हम कौन सा मेथड यूज करें तो हमें ईजी कैलकुलेशन पड़ेगा। ओके, थर्ड जो हम सबसे ज़्यादा यूज करते हैं टाइम एंड वर्क में, टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन को सॉल्व करने को के लिए, उसे हम क्या कहते हैं, एल सी एम मेथड। मैं भी इसी को प्रेफर करता हूँ। फ्रैक्शन मेथड भी यूज होता है कहीं कहीं, परसेंटेज मेथड बहुत कम यूज करता हूँ, कहीं दो तीन क्वेश्चन में बस, बाकी मैक्सिमम हम क्या यूज करते हैं, फ्रैक्शन एल सी एम मेथड। कुछ क्वेश्चन ऐसे आते हैं जिसमें हम फ्रैक्शन मेथड यूज करते हैं। तो एल सी एम मेथड क्या होता है, कोई ऐसा नंबर लेट कर लेना है, कोई ऐसा नंबर लेट कर लो जो क्या हो, इन तीनों से, इन तीनों नंबर से डिवाइड हो रहा हो, टेन, ट्वेंटी और फिफ्टी। वो नंबर क्या होगा, इनका एल सी एम ही होगा। जो एल सी एम होगा, एल सी एम कितना आ जाएगा इनका, वन फिफ्टी, वन फिफ्टी भी नहीं होगा, थ्री हंड्रेड होगा, वन फिफ्टी ट्वेंटी से डिवाइड नहीं होगा, थ्री हंड्रेड ही होगा या और कुछ हो सकता है? देखो इससे डिवाइड करोगे सिक्स, इससे डिवाइड करोगे one five zero fifty, zero नहीं आएगा सॉरी फिफ्टीन आएगा, और ये कितना आ जाएगा, थर्टी आ जाएगा। यार कुछ तो एल सी एम ज़्यादा ले लिया, हंड्रेड ले लो एल सी एम, हंड्रेड भी हो जाएगा, ठीक है, वैसे उससे भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, बस एल सी एम कितना आ जाएगा हंड्रेड, और सबसे छोटा नंबर कौन सा है, हंड्रेड है। वैसे थ्री हंड्रेड से भी हो जाएगा, मैं करके भी दिखाता हूँ। ये फाइव हो जाएगा और ये टू हो जाएगा। अब ये क्या होगी, इनके एक एक दिन की एफिशिएंसी हो गई, ये टेन है, ये फाइव है और ये टू है। ओके, तो इनका एक दिन का टोटल काम कितना आ जाएगा, सेवनटीन। तो ये पूरा काम कितने दिन में हो जाएगा, सेवनटीन से इसे डिवाइड कर दो, ये हंड्रेड बाई सेवनटीन डेज में, ठीक है। अगर ये मैं थ्री हंड्रेड ले रखा होता तो क्या होता, वो भी देख लो यहीं, नहीं तो आप सोचो कहीं कि सेवन थर्टी थ्री हंड्रेड से हो ही नहीं सकता, फिर वो गलत हो जाएगा ना। अगर ये थ्री हंड्रेड है तो टेन से डिवाइड करोगे ये थर्टी हो जाएगा, ये ट्वेंटी से डिवाइड करोगे फिफ्टीन आ जाएगा और ये सिक्स आ जाएगा। इन्हें प्लस करोगे आप कितना आ जाएगा, फिफ्टी वन आ जाएगा। फिफ्टी वन से डिवाइड करोगे तो ये कितना आ जाएगा, थ्री से डिवाइड करो तो ये सेवनटीन हो जाएगा और ये हंड्रेड हो जाएगा। तो हंड्रेड बाई सेवनटीन डेज ही आया। तो अगर आप एल सी एम नहीं निकाल लो, कोई भी बड़े से बड़ा टेबल ले लोगे तो एक दो बार वो कैंसिल हो जाता है, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं होना होता। क्या समझ पाए आप मेरी बात को? तो आ जाओ फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ो अपना, फर्स्ट क्वेश्चन कर लो। क्या है, A can do a piece of work in twelve days. ए किसी काम को बीस दिन में कर सॉरी बारह दिन में कर सकता है। बी उसी काम को कितने दिन में कर सकता है, पंद्रह दिन में। B can do the same work in fifteen days, in how many days will both do the do together. दोनों मिलकर एक साथ उसी काम को कितने दिन में करेंगे। ए कितने दिन में कर सकता है भाई,
Twelve
ए कितने दिन में कर सकता है, ट्वेल्व डेज में। बी कितने दिन में कर सकता है इसी काम को, Fifteen days.
fifteen days.
तो दोनों मिलकर साथ को कितने करेंगे? तो हमने क्या सीखा अभी एल सी एम मेथड से, इन दोनों का कुछ एल सी एम, एल सी एम नहीं, ऐसा नंबर लेट कर लो जो क्या हो जाए कि इन दोनों से डिवाइड हो रहा हो, तो कितना जाएगा वो सिक्सटी, और यही हमारा क्या हो जाएगा टोटल वर्क।
ये हमारा क्या हो जाएगा, टोटल वर्क हो जाएगा। अगर ये ट्वेल्व डेज में पूरे काम को करता है, ये फिफ्टीन डेज में करता है, टोटल काम सिक्सटी है, तो ये कितने दिन, एक दिन में एक कितना काम करता होगा, ट्वेल्व डेज में पूरा काम करता है। आपको साठ रुपये टोटल कमाने हैं, ऐसे समझो आप इस साठ रुपये को बारह दिन में कमा लेते हो, सिक्सटी रुपीज़ आपको अर्न करने हैं। आप ट्वेल्व डेज में पूरे सिक्सटी रुपीज़ अर्न करते हो, तो एक दिन में आपने कितने रुपये जुड़ाए होंगे, एक दिन में आपने पाँच रुपये जोड़े होंगे। ऐसे करते करते आपका क्या हो गया होगा, ट्वेल्व डेज में सिक्सटी रुपीज़ हो गया होगा। तो ये फाइव रुपीज़ कहाँ से आएगा, इससे इसको डिवाइड कर दो, कितना आ जाएगा, ट्वेल्व फाइव जा फिफ्टी, मतलब उसके एक दिन की एफिशिएंसी कितनी है, पाँच रुपये। वो पाँच रुपये एक दिन में कमा लेता है, पाँच है। ये फिफ्टीन से डिवाइड करो कितना आ जाएगा, फोर, मतलब वो एक दिन में यहाँ ए एक दिन में फाइव और बी एक दिन में फोर। ये क्या होता है, इफिशिएंसी ऑफ, ये इनकी एफिशिएंसी कहलाती है, एफिशिएंसी ऑफ वन डे। एक दिन में कार्य करने की क्षमता जो होती है उससे हम क्या कहेंगे, ये आता है डिवाइड करने पर जो। अब इन्हें प्लस कर लिया क्योंकि दोनों का साथ पूछा है कितने दिन में करेंगे, कितना आ जाएगा नाइन। सिक्सटी को नाइन से डिवाइड कर दो, कितना आ जाएगा ट्वेंटी बाई थ्री। तो ए और बी दोनों मिलकर ये कितने दिन में कर लेंगे, six two by three days में। क्या आप मेरी बात को समझ पाए? लिख लो।
हो गया sir.
Next question क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन करो।
A and B together can do a piece of work in twelve days, while alone can do the same work in thirty days. In how many days will B alone do it?
ए और बी दोनों मिलकर साथ को कितने दिन में, A and B together can do a piece of work in twelve days while A alone can do the same work in thirty days. In how many days will B alone do it. Okay, क्या कह रहा है कि ए और बी किसी काम को कितने दिन में कर सकते हैं? एक साथ बारह दिन में कर सकते हैं। ए अकेला उसे कितने दिन में कर सकता है?
तीस दिन में।
तीस दिन में कर सकता है। तो बी अकेला उसे कितने दिन में करेगा? ठीक है, ए और बी, ए और बी एक साथ मिलकर कितने दिन में कर रहे हैं? ट्वेल्व डेज में कर रहे हैं। ओके, ए अकेला कितने दिन में कर रहा है? ए का ही लिखा हुआ है, थर्टी डेज में लिखा हुआ।
Thirty days में।
यहाँ तक कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा हुआ है सब। अब मैंने क्या बोला था कि ऐसा एक नंबर यहाँ लिखेंगे जो इन दोनों को क्या, वो इन दोनों के टेबल में आता हो, तो क्या हो जाएगा सिक्सटी। ये हमारा क्या होगा? Total work. Twelve से डिवाइड करोगे क्या जाएगा? फाइव।
Five, two,
thirty से डिवाइड करोगे टू। मतलब क्या हुआ कि ए का एक दिन का काम कितना है, ए का एक दिन का काम कितना है to, और ए प्लस बी का एक दिन का काम कितना है five है।
two, five,
तो ए अगर एक दिन में दो काम करता है और ये दोनों मिलकर पांच काम करते हैं तो बी कितना करता होगा?
three
three करता होगा, बिल्कुल सही है। तो एक बी के एक दिन का काम आ गया तीन, तो बी पूरा साठ काम कितने दिन में कर लेगा?
divided by two, twenty days.
आया समझ में? ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं delhi police में। प्रीवियस ईयर पेपर उठाओ, देखो, चेक करो, कुछ करना नहीं होता ज़्यादा, छोटे छोटे क्वेश्चन पूछता है बिल्कुल।
Done.
Next question कह रहा है कि A B C can complete a work in, A B and C can complete a piece of work in ten, fifteen and twenty days respectively. Working together they will complete the work in. A, B और C किसी काम को दस, पंद्रह और बीस दिन में कर सकते हैं, तो तीनों एक साथ मिलकर कितने दिन में करेंगे? ओके, ए कितने दिन में कर लेता है भाई? टेन डेज में। बी कितने दिन में कर लेता है? बी कितने लिखा हुआ है?
Fifteen,
fifteen. और सी कितने दिन में कर सकता है?
twenty,
twenty. तीनों का एल सी एम सिक्सटी, दस से से डिवाइड कर दोगे छः, चार और तीन, इनकी एक एक दिन की एफिशिएंसी आ गई। तो तीनों मिलकर एक दिन में कितना काम कर लेंगे? छः चार दस तीन तेरह, छः चार दस तीन तेरह दिन काम करेंगे एक दिन में तीनों मिलकर। तो साठ काम कितने दिन में कर लेंगे? थर्टीन से डिवाइड कर दो। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Fourth one,
A can do piece of work in six days. B can do same work in nine days. With assistant of C, they complete
ये अभी दो हज़ार उन्नीस cgl में पूछा गया प्री में,
they completed in three days. In how many days can C alone can do the work?
करो इसे जी, आपको ही करना है। cgl दो हज़ार उन्नीस सेट नहीं याद है किस डेट वाला था, पूछा गया था। इस बार जो D S D P constable, Delhi police constable का एग्जाम है, टी सी एस ले रहा है, जो कि T C S T C S होता है, जो एस एस सी का अभी एग्जाम हो रहा है वो टी सी एस लेने लगा है पिछले दो साल से। तो ये क्या करता है, थोड़ा कैलकुलेटिव क्वेश्चन देता है, इसलिए मैं मतलब अभी जो cgl हुआ या chsl हुआ है उनके क्वेश्चन भी दो चार डाल देता हूँ, जिससे क्या हो कि आपको उसकी प्रैक्टिस हो। मुझे लगता नहीं उतने टफ देंगे, लेकिन दे भी सकते हैं टफ, इसलिए आप कैलकुलेटिव क्वेश्चन जरूर करके जाएँ, क्योंकि आ सकता है वहाँ कैलकुलेटिव क्वेश्चन।
ये सेम मेथड से होगा।
देखो क्या कह रहा है, A can do a piece of work in six days, B can do the same work in nine days. A किसी काम को छः दिन में करता है और बी उसी काम को कितने दिन में कर सकता है, नौ दिन में कर सकता है। With the assistant of C they completed in three days. मतलब ए और बी तो काम कर ही रहते हैं, उनके साथ जब सी भी आ जाता है तो तीनों मिलकर उस काम को कितने दिन में कर लेते हैं, तीन दिन में कर सकते हैं।
तीन दिन,
अगर हिंदी में बोले तो इसे क्या कहेंगे, सी की सहायता से वह उन्हें उस काम को कितने दिन में कर लेते हैं, तीन दिन में कर लेते हैं। In how many days can C alone can do the work, in how many days C alone can do the work. C अकेला कितने दिन में कर सकता है, उसे अकेला अकेला सी उस काम को कितने दिन में कर सकता है। ए कितने दिन में कर लेता था,
six days,
six days में, B nine days, और A plus B plus C ये तीनों मिलकर कितने दिन में कर ले हैं, थ्री डेज में।
nine days, three days.
तीनों कैल्शियम क्या लिख दूं, एट्टीन। ये हमारा क्या हो गया, टोटल वर्क हो गया।
ये हमारा क्या हो गया, टोटल वर्क हो गया eighteen.
Total
तो ए कितना काम करता होगा एक दिन में,
three,
three. B कितना करेगा, to.
two, six,
और A plus B plus C तीनों मिलकर एक साथ कितना करेंगे, छः। अब देखो इनकी वैल्यू कितनी आ गई, छः। ए की वैल्यू कितनी थी, ए की वैल्यू कितनी थी, three थी।
six,
ए की वैल्यू कितनी थी, three.
three,
B की वैल्यू कितनी थी, to.
two,
तो सी की वैल्यू कितनी रही होगी, total six है तो वन आ जाएगा इसका।
six, one,
सी कितना हो गया, वन। मतलब सी एक दिन में कितना काम करता है, एक काम करता है। तो टोटल एटीन काम को कितने दिन में कर लेगा,
eighteen days.
Eighteen days में। आई बात समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आया था आपका question C G L tier one दो हज़ार उन्नीस। Next question,
A and B can do a piece of work in ten days. B and C in fifteen days. And C and A in twenty days. In how many days will A, B, C together do the same work?
ठीक है, ए एंड बी किसी काम को कितने दिन में, दस दिन में कर सकते हैं। बी और सी पंद्रह दिन में कर सकते हैं। सी और डी सी और ए ट्वेंटी डेज में कर सकते हैं। तो ए बी सी तीनों एक साथ मिलकर उसी काम को कितने दिन में करेंगे? आ जाओ, करोगे या मैं करूँ? देखो आ जाओ, ए प्लस बी दोनों मिलकर कितने दिन में कर रहे हैं,
ten days,
ten days. B और सी कितने दिन में कर रहे हैं,
fifteen days,
और सी और ए मिलकर कितने दिन में कर रहे हैं,
twenty days.
Twenty days में। ठीक है, सिंपल सी बात, हम क्या करेंगे, एक ऐसा नंबर कोई लेट कर लेंगे जो इनसे डिवाइड हो रहा हो, तो क्या हो जाएगा, वो नंबर सिक्सटी हो जाएगा।
Yes, sir.
ए और बी मिलकर कितना काम करते होंगे? सिक्स।
Six,
B और सी मिलकर कितना काम करते होंगे?
four,
और सी और ए मिलकर कितना काम करते होंगे?
three,
three. है तो कोई प्रॉब्लम? तो देखो जब इनको प्लस करोगे तो ये कितना आ जाएगा?
no,
थर्टीन।
thirteen,
लेकिन इनको जब प्लस करोगे तो क्या आएगा? दो बार ए आएगा, दो बार बी आ रहा होगा, दो बार सी आ रहा होगा। देखो मैं एक बार लिख के बता देता हूँ, A plus B, B plus C, C plus A। ये इसकी एफिशिएंसी कितनी थी? छः। बी प्लस सी की एफिशिएंसी चार थी और सी प्लस ए की एफिशिएंसी कितनी थी?
three.
तीन थी, थ्री थी। तो इसी से ये थर्टीन आपका आया था। अब इनको अगर प्लस करोगे टू ए हो जाएगा, टू बी हो जाएगा, टू सी हो जाएगा। तो टू मैं कॉमन ले रहा हूँ, A plus B plus C, इसकी एफिशिएंसी कितनी हो गई? Thirteen. A plus B plus C कितना आ जाएगा? थर्टीन बाई टू आ जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना था, यहाँ प्लस करना था, six four ten three thirteen, thirteen का यहाँ डबल आ जाएगा सबका, इसलिए क्या कर देंगे? टू से डिवाइड कर देंगे तो थर्टीन बाई टू एफिशिएंसी हो जाएगा। थर्टीन बाई टू से इसे डिवाइड कर दो आप, तीनों मिलकर कितने दिन में कर लेंगे? Sixty into two upon thirteen means one hundred twenty by thirteen. अगर आप इसे लिखना चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो। आप स्वतंत्र हैं। क्या हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ें?
Yes, sir. Done.
Next question, next question खुद से करो एक बार।
A and B can do a piece of work in twelve days, B and C in fifteen days, C and A in twenty days. In how many days will A, B, C alone do the same work?
तो इसके अंदर एंड में डिवाइड बाय थ्री हो जाएगा ना।
ठीक है,
हम्म
देखो क्या लिखा हुआ है, ए और बी कितने दिन में कर सकते हैं? A and B can do a piece of work in twelve days, B and C in fifteen days, B and C in fifteen days and C and A twenty days.
twenty days,
तीनों का एल सी एम कितना हो जाएगा? सिक्सटी। ये कितना आ गया भाई? फाइव आ जाएगा, फोर आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। यहाँ तक तो आपको कोई प्रॉब्लम हुई नहीं होगी। तो आपसे अगर पूछा जाए कि A plus B plus C की वैल्यू कितनी होगी, क्या निकालोगे आप? A plus B plus C की वैल्यू कितनी आएगी यहाँ से?
thirteen,
thirteen. क्यों? ये कितना हो जाएगा? फाइव और four nine, nine और थ्री ट्वेल्व, ट्वेल्व होगा ना।
fourteen, sorry
और यहाँ से टू टू कॉमन आएगा तो टू से डिवाइड कर दोगे तो ये कितना आ जाएगा? सिक्स। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम? तो अब देखो इधर आ जाओ, अगर ए की हमें यहाँ से ए की वैल्यू चाहिए तो बी प्लस सी की वैल्यू हमें क्या करनी होगी? माइनस करनी होगी। ध्यान से सुनना, अगर हमें ए चाहिए तो बी प्लस सी की वैल्यू माइनस करनी होगी। बी प्लस सी कितना काम करता है एक दिन में?
four,
four. तो सिक्स से फोर माइनस कर दो, कितना आ जाएगा? टू। मतलब ए की एफिशिएंसी कितनी हो गई? दो हो गई। बी की एफिशिएंसी निकालने के लिए सी प्लस ए की वैल्यू माइनस कर दो। सी प्लस ए कितना है? थ्री, तो बी कितना आ गया?
three,
थ्री। और सी निकालना है तो क्या कर दो? ए प्लस बी माइनस कर दो। ए प्लस बी कितना काम करता है? फाइव। क्या इसमें कोई प्रॉब्लम है आपको?
no.
ठीक है, तो देखो अब हमें क्या चाहिए कि ए कितने दिन में कर लेगा। टोटल काम सिक्सटी थे तो सिक्सटी बाय टू डेज में ये करेगा। टोटल काम सिक्सटी तो ये थ्री करता है एक दिन में, सिक्सटी बाई थ्री डेज में, और ये सिक्सटी बाई वन डेज में। Okay,
Yes sir.
Next question.
So ये सिक्सटी अपॉन टू इन सबको डिवाइड करना है।
हाँ कर सकते हो, वहाँ तो आंसर डिवाइड करके लिखा होगा, आप कर लो। सिक्सटी बाई टू कर देंगे थर्टी आ जाएगा, सिक्सटी बाई थ्री कर देंगे ट्वेंटी आ जाएगा, सिक्सटी बाई वन करेंगे सिक्सटी रह जाएगा। Okay, next question.
हमारा टारगेट यही होगा कि ये अगस्त चलना, अगस्त है ना आज, कितना सेवन्थ अगस्त है, एट सेवन्थ ही होगा, सेवन्थ अगस्त है, ठीक है। ये जो हमारा ख़त्म हो जाए फिफ्टीन सितंबर तक मैथ्स ख़त्म हो जाए आराम से। फिफ्टीन सितंबर मीन्स या फिफ्टीन क्या सेवन सितंबर तक ही ख़त्म हो जाए, मतलब पूरा मैथ्स जितना भी delhi police में पूछा जाना है, जिससे क्या हो आपके पास अक्टूबर, सितंबर के बाद अक्टूबर, सितंबर पूरा रह जाएगा, या आता है सितंबर रह जाएगा, अक्टूबर नवंबर, नवंबर अभी शायद दिया इन्होंने नोटिफिकेशन, वो भी नवंबर एंड है, तो आपके पास नवंबर होगा एक महीने और अक्टूबर एक महीने और हाफ ये ढाई महीने होगा, जिससे आप प्रैक्टिस कर पाओ। और कोई भी डाउट हो तो मुझसे पूछ सकते हो।
Okay sir.
Seventh
A can do a piece of work in twenty-five days, while B can alone finish in twenty days. Both together work for five days and then A left the work in
क्या है, A can do a piece of work in twenty five days while B can alone finish the work in twenty days. Both together work for five days and then A left the work. In how many days will the remaining work be finished? कह रहा है ए किसी काम को पच्चीस दिन में कर सकता है, बी ट्वेंटी डेज में कर सकता है। दोनों पाँच दिन इस काम पर काम करते हैं, पाँच दिन काम पर आते हैं, उसके बाद ए काम छोड़कर चला जाता है। इन how many days, तो रिमेनिंग बचा हुआ काम, शेष काम को कितने दिन में ख़त्म हो जाएगा। देखो ए कितने दिन ए कितने दिन में कर सकता है, ट्वेंटी फाइव में। बी कितने दिन में कर सकता है, twenty days में।
twenty,
दोनों का एल सी एम हंड्रेड, बीस और पच्चीस का तो हंड्रेड हो ही सकता है, आराम से बोल सकते थे। ये ये फोर हो जाएगा और ये फाइव हो जाएगा। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब क्या कह रहा है, दोनों कितने दिन काम किए, पाँच दिन। तो ए प्लस बी कितने दिन काम कर रहे हैं, फाइव डेज। ठीक है, एक दिन में कितना काम कर ले रहे हैं, एक दिन में दोनों मिलकर कितना काम करेंगे, नाइन। एक दिन में नाइन काम करते हैं, कितने दिन काम कर रहे हैं, फाइव डेज। टोटल काम में कितना करवाना है, हंड्रेड। अच्छा, ए कितने दिन बाद फाइव डेज बाद छोड़कर चला गया, तो काम कौन काम करेगा अकेला, बी काम करेगा। कौन काम करेगा, B करेगा।
three,
ये कितना काम कर लेंगे पाँच दिन में, फोर्टी फाइव। अगर टोटल हंड्रेड था तो फोर्टी फाइव इन्होंने कर लिया, कितना काम रह गया बचा हुआ, fifty five.
fifty-five,
ये फिफ्टी फाइव कौन करेगा, बी। एक दिन में कितना काम करता है, पाँच। तो कितने दिन काम किया होगा, शेष काम हमारा कितने दिन में खत्म हो जाएगा, ग्यारह।
नहीं समझ में आया? दोबारा सुनो, दोबारा सुनो।
Divides by five.
ए पच्चीस दिन में कर लेता है, बी किसी काम को ट्वेंटी डेज में कर सकता है। ओके, यहाँ तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। दोनों का हमने एल सी एम लिया हंड्रेड। ए कितने दिन में कर सकता है? एक ए का एक दिन की एफिशिएंसी फोर आ जाएगी, डिवाइड करोगे, बी फाइव आ गया। दोनों एक दिन में कितना काम कर लेंगे? अब दोनों एक साथ मिलकर फाइव और फोर कितना हो गया?
Nine.
Nine. ठीक है, अब दोनों कितने दिन काम कर रहे हैं एक साथ?
Five days.
Five days, तो कितना काम हो गया? Forty five.
Forty five.
Total हमें कितना करना है?
Hundred.
Hundred. Remaining work हमारा कितना रह जाएगा?
Fifty five.
ए, अब ये फिफ्टी फाइव वर्क कौन काम करता है? बी का ए काम छोड़कर चला गया। क्वेश्चन में क्या लिखा है? After five days A left the work. ठीक है, तो ए काम छोड़कर चला गया तो कौन रह जाएगा काम पर? दो बंदे आ रहे थे, बी। अब बी एक दिन में कितना काम करता है? पाँच। तो पचपन काम पाँच दिन में एक काम करे, एक दिन में पाँच काम करेगा तो पचपन काम कितने दिन में कर लेगा? डिवाइड कर दो, फाइव इलेवन डे आ गया। एक बार लिख लो, फिर इसका मैं कुछ और बताता हूँ थोड़ा सा, शायद वो आपको ज़्यादा पसंद आए।
Done sir.
देखो टोटल हमें कितना काम करवाना था, टोटल हमें कितना काम, टोटल हमें काम करवाना है हंड्रेड। ओके, इस पर ए और बी दोनों काम करेंगे। अच्छा, बी काम छोड़कर गया है? नहीं गया है, केवल ए काम छोड़कर गया है। टोटल हमें हंड्रेड काम करवाना है और काम केवल कौन छोड़कर गया है? बी। ए छोड़कर गया, बी नहीं गया। तो ये अगर पता चल जाए किस काम पर बी कितने दिन काम किया है, तो वही आंसर क्या हो जाएगा? वही आंसर आ जाएगा कि ये कितने दिन काम कितने दिन चला, सॉरी। अगर हमें ये पता चल जाए कि बी कितने दिन काम किया तो हमें ये पता चल जाएगा कि हमारा काम भी कितने दिन चला है। वैसे यहाँ रिमेनिंग वर्क पूछा है, लेकिन मैं फिर भी यहाँ बताना चाहूँगा जिससे आगे क्वेश्चन अगर ऐसा आएगा तो आपको ईजी होगा। देखो कैसे होगा ये। तो ए कितने दिन काम किया था? पाँच दिन। एक दिन में कितना काम करता है ए? कितना दिन काम किया? Five days. और एक दिन में कितना काम करता है वो? चार। यहाँ से माइनस कर दो चार, कितना आ जाएगा? एट्टी। ये एट्टी काम किसने किया है टोटल? बी ने किया। और बी एक दिन में कितना काम करता है? फाइव। तो ये कितना दिन काम चला होगा? सिक्सटीन डेज। जिसमें अगर आपसे ये पूछा होता कि होल वर्क कितने दिन में हुआ तो क्या आ जाता है आंसर डायरेक्ट Sixteen.
Sixteen.
लेकिन हमसे पूछा है रिमेनिंग वर्क, तो यहाँ फाइव माइनस कर देना क्योंकि फाइव डेज वो ए के साथ काम किया होगा, तो यहाँ क्या आ जाएगा आंसर? इलेवन। ये सब बेनिफिशियल होगा आपके लिए ये मेथड, जब पूछा होगा आपसे कि होल वर्क कितने दिन में हुआ। जैसे अभी मैं कराता हूँ क्वेश्चन, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन ऐसा ही है, उससे आपको क्या होगा पता चल जाएगा मैं कहना क्या चाहता हूँ। लिख लिया।
Yes sir.
Next question क्या है? A and B alone complete a work in twenty and thirty days. A और बी किसी काम को बीस और तीस दिन में कर सकते हैं। ए कितने दिन में कर लेता है भाई? ट्वेंटी डेज में। बी कितने दिन में कर लेता है?
Thirty days.
Thirty days में। ओके, then क्या कह रहा है? Both together start the work, after nine days B left the work. ठीक है, दोनों एक साथ काम करना शुरू करते हैं, लेकिन नाइन डेज के बाद बी काम छोड़कर चला जाता है। Rest work is done by A, और जो बचा हुआ काम वो किसके द्वारा किया जाता है? ए के द्वारा किया जाता है। The whole work the whole work be completed in how many days? पूरा काम कितने दिन में खत्म हुआ होगा? तो देखो इसका एल सी एम कितना आएगा, करोगे एक बार, एक बार करो फिर मैं कराता हूँ।
Sixty.
समझ आ रहा है? D S S D S S B में भी इजी लेवल का ही पूछता है, जो मतलब टाइम एंड वर्क तो मुझे बहुत ही इजी लगता है, वैसे सारे चैप्टर इजी ही लगते हैं जो एक बार पढ़ लो, लेकिन टाइम वर्क को ज़्यादा कुछ सस्ता चैप्टर लगता है मुझे। और हर ये टाइम एंड वर्क ऐसा चैप्टर है जो कोई भी एग्जाम आप दोगे उसमें एक क्वेश्चन मिलेगा आपको, चाहे आप सी डी एस दे रहे हो, सी जी एल दे रहे हो, सी एच एस एल दे रहे हो, एम टी एस दे रहे हो, कोई भी एग्जाम दे रहे हो, आप डी एस एस बी का दे रहे हो, कहीं भी दे रहे हो। मैंने देखा है टीचिंग के एग्जाम भी सभी जगह एक क्वेश्चन मिल ही जाता है। कुछ एग्जाम में बहुत सस्ते पूछता है और इसके कुछ ज़्यादा टफ क्वेश्चन बन भी नहीं पाते, कि सब सब ने अपने घर में मजदूर लगाया हुआ है, सबको पता है कैलकुलेट करना मजदूरी मुझे कैसे करवानी है। देखो आ जाओ, ए कितने दिन में काम को ख़त्म कर लेगा? ट्वेंटी, और बी कितने दिन में कर लेता है? थर्टी डेज में, अकेला अकेला जब करते हैं। दोनों का एल सी एम कितना ले लेंगे हम? सिक्सटी। ओके, देख पा रहा है सिक्सटी शायद ऊपर हो गया, एक बार दोबारा लिखता हूँ, सिक्सटी डे। एक दिन में ए कितना काम करेगा? थ्री, बी कितना काम करेगा? टू। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। दोनों एक साथ कितना दिन काम करते हैं? नाइन डेज तक करते रहते हैं, उसके बाद बी छोड़कर काम को चला जाता है। मैं पहले वाले मेथड से कराता हूँ कि ए प्लस बी ने एक साथ कितने दिन काम किया, एक दिन में एक कितना काम करते हैं? फाइव, और एक दिन में कितने दिन उन्होंने काम किया है, कितने दिन इन्होंने काम किया है?
Five nine days.
nine days. ठीक है, कितना काम कर लेंगे? Forty five. तो और टोटल काम कितना करना है? सिक्सटी। तो कितना काम रह जाएगा? फिफ्टीन। ये फिफ्टीन वर्क किससे करना पड़ेगा? बी छोड़कर काम को चला गया तो कौन रह गया?
Three.
ए। ए ने कितना काम, एक, एक दिन में कितना काम करता है? थ्री। तो ये काम कितने दिन में खत्म हो जाएगा? फाइव डेज में। क्या आपको कोई प्रॉब्लम है यहाँ तक? तो ये टू होल वर्क पूछा है अब हमसे, हमसे क्या पूछ रखा है कि होल वर्क कितने दिन में फिनिश होगा। तो नाइन पहले किया था और अब फाइव कर रहे हैं, कितना टाइम लगा? Fourteen days. एक बार इसे लिखो, मैं फिर बताता हूँ कुछ और आपको।
लिख लिया।
तो दूसरे मेथड से करवाओगे?
हम्म देखो टोटल हमें कितना काम करवाना है, सिक्सटी करवाना है। क्या कह रहा है, ए और बी दोनों साथ में काम करना शुरू करते हैं। इस सिक्सटी काम को ए प्लस बी दोनों के साथ में करना शुरू करते हैं। बी कितने दिन काम किया है, ए काम ये कब तक चलता रहेगा, जब तक ए करेगा, क्योंकि ए काम छोड़कर नहीं गया। जब से काम शुरू हुआ और जब तक काम खत्म हुआ ए काम करता रहा। कुछ दिनों बाद बी छोड़कर चला गया, तो हम ये निकाल लें कि बी ने कितना काम किया, ए कितना दिन काम करता है, तो हमें ये पता चल जाएगा कि हमारा होल वर्क कितने दिन चला है। ठीक है, तो इसके लिए प्रोसेस देखो हम कैसे निकालेंगे। बी बी कितने दिन काम किया, नाइन डेज, क्योंकि ये नाइन डेज के बाद ये छोड़कर चला जाता है। और एक दिन में कितना काम करता है, एक दिन में कितना काम करता है, दो काम करता है, तो नौ दिन में कितना काम कर लेगा, एट्टी। तो एटीन यहाँ से माइनस कर लो आप। एटीन जब माइनस करोगे आप तो आपको पता चलेगा कि ए ने टोटल कितना काम किया था इस काम में। ओके, तो यहाँ से एटीन माइनस कर लोगे कितना जाएगा, फोर्टी टू। अब ये फोर्टी टू काम किसने किया है, ए ने किया। जब से काम शुरू हुआ और जब तक काम खत्म नहीं हुआ तब तक कौन काम करता रहा, ए। और इस इस टोटल ड्यूरेशन में ए ने कितना काम किया, फोर्टी टू। और एक दिन में कितना काम करता है, थ्री। तो टोटल कितने दिन में इसने किया होगा ये काम, फोर्टीन डेज में। और यही हमारे क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आप इसे सिंपल लिखते, इतना लिखते, यहाँ लिखते सिक्सटीन माइनस क्या कर लेंगे, ये नाइन डेज करता है, नाइन टू जाए एटीन, एटीन माइनस करोगे फोर्टी टू आएगा, forty two by three equal to fourteen. Simple सा आंसर यहाँ निकाल सकते थे ऐसे।
तो बट आपने पिछले वाले क्वेश्चन।
के अंदर सीधा आपने जैसे ए ने काम करा है ट्वेंटी डेज, तो हंड्रेड मतलब सिक्सटी माइनस ट्वेंटी वो भी नहीं कर सकते थे
ए ने
पिछले वाले को,
वहाँ ए छोड़कर काम जा रहा था और यहाँ बी छोड़कर जा रहा है, और वहाँ हमसे पूछा था कि रिमेनिंग वर्क कितने दिन में होगा, और यहाँ हमसे होल वर्क पूछा है।
तो उसी बिल्कुल सेम मेथड से हो सकता है।
क्या सेम मेथड क्या है? वहाँ क्या पूछा था?
यहाँ पे हंड्रेड माइनस ट्वेंटी करा था, ट्वेंटी डेज ये तो जैसे इसके अंदर ए ये ट्वेंटी दे रखा है, ट्वेंटी डेज
हंड्रेड माइनस ट्वेंटी किया था। नहीं नहीं वो ट्वेंटी नहीं रहा होगा, ये नहीं रहा होगा, वो कुछ और मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी आया होगा। एक बार दिखाओ मुझे क्या पूछ रहा है।
Hundred minus
hundred minus twenty, क्योंकि ये फाइव फोर जा ट्वेंटी आया था। फाइव डेज करते हैं और एक दिन में कितना काम करता है? चार।
ये वाला ट्वेंटी है
हाँ तो ये ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी माइनस इसलिए किया गया था, ये ट्वेंटी नहीं माइनस किया गया था, और कोई ट्वेंटी नहीं था। ठीक है, यहाँ भी तो वही किया हूँ। देखो यहाँ बी है, अब बी है नाइन डेज काम करता है, नाइन डेज के बाद छोड़कर जाता है एक दिन में दो, और वहाँ क्या था, ए की एफिशिएंसी कितनी थी, फोर थी, और ए पाँच दिन में काम छोड़कर चला गया था तो फाइव फोर जा ट्वेंटी आया था।
के अंदर ही
यहाँ बी की एफिशिएंसी दो है और ये नाइन डेज के बाद काम छोड़कर चला गया है तो नाइन टू जा एट्टीन आ गया, तो वहाँ ट्वेंटी माइनस, हाँ जो काम छोड़कर चला गया वो कितना काम करके गया वो माइनस कर देते हैं हम, बचा हुआ काम जो बंदा रुका उससे करवाते हैं।
छोड़ने वाले की एफिशिएंसी माइनस करेंगे। हो गया।
हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, करो।
Ram and Sham can complete a task in six, two by three and fifteen days respectively. They work together for five days and then Ram leaves in how many after Ram leaves in Sham complete remaining task alone.
ठीक है, ये भी कहाँ आया था क्वेश्चन, अभी पूछा गया है cgl दो हज़ार उन्नीस।
टायर वन में क्या कह रहा है, राम और श्याम कितने दिन में काम को कर सकते हैं? राम कर सकता है six two by three, six integral two by three. Ram can do in six two by three, six three जा कितना हो जाएगा एटीन, सिक्स थ्री जा एटीन और two twenty by three days में राम कर सकता है।
twenty by
श्याम कितने दिन में कर सकता है इसी काम को?
तो इसकी सर बोली वैल्यू नहीं लिख सकते जो हमने पहले याद करी थी फिफ्टीन
नहीं नहीं वो नहीं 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 वो वो परसेंटेज वैल्यू थी, वो परसेंट में यूज होती है, यहाँ परसेंटेज नहीं,
याद
वो परसेंटेज में यूज होती है। ये फिफ्टीन डेज, अगर ये परसेंट से हम कर रहे होते ना तो लिख सकते थे, तब उसका यूज हो जाता। सो बैड, कुछ तो याद किया लड़के ने, वो यूज नहीं हुआ। ठीक है, अब they work together for four days and then Ram sleep. उसके बाद राम काम को छोड़कर चला गया, तो कह रहा है कि जो रिमेनिंग वर्क है उसे बी ने श्याम ने कितने दिन में किया। आ जाओ, पहले इसका एल सी एम। आपको क्या करना है, जो यहाँ ऊपर नंबर लिखा है उसका और इससे ऐसा नंबर लेना है कि जो ट्वेंटी से डिवाइड हो जाए और किससे हो जाए, फिफ्टीन से। तो क्या ले लेंगे हम, सिक्सटी। ये हमारा सिक्सटी क्या हो गया, टोटल वर्क हो गया। सिक्सटी क्या हो गया, टोटल वर्क हो गया। तो ट्वेंटी से डिवाइड करोगे सिक्सटी को थ्री आएगा। इस थ्री का क्या करना है, अब मल्टीप्लाई कर देना है।
इससे नाइन हो जाएगा।
कितना, हाँ ट्वेंटी से डिवाइड किए इसको कितना है थ्री, और नीचे वाले थ्री से मल्टीप्लाई कर दो कितना आ जाएगा, मतलब राम एक दिन में कितना काम करता है, नाइन काम करता है। फिफ्टीन से डिवाइड करोगे फोर, श्याम कितना करता है, फोर काम करता है। क्या आप मेरी बात को समझ पाए? अब क्या कह रहा है कि राम और श्याम, राम श्याम दो भाई दोनों कितने दिन काम किए हैं, फोर डेज काम किए। एक दिन में कितना काम कर लेते हैं, थर्टीन। तो ये टोटल काम फिफ्टी टू कर लेंगे चार दिनों में। टोटल हमें कितना काम करवाना है भाई, सिक्सटी। अब काम छोड़कर कौन चला गया, राम। रह कौन गया, श्याम। श्याम रह गया ना। श्याम ने कितना काम किया अकेले, एट वर्क किया है। और एक दिन में कितना काम करता है ये, दो काम करता है, सॉरी चार करता है, ये चार काम करता है। तो कितने दिन में कर लेगा ये काम, टू डेज में। हमसे पूछा क्या है, will Shyam complete the remaining task. Remaining ही पूछा था, ये टू डेज हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आप दूसरे मेथड से भी इसे कर सकते हो।
ठीक है सर, ठीक है, okay sir, समझ आ गया।
Eight sixty minus fifty two करेंगे तो एट आएगा। फिफ्टी टोटल सिक्सटी काम था, उसमें से फिफ्टी टू चार दिनों में दोनों मिलकर कर लिए, तो श्याम को अकेला कितना काम करना पड़ा, एट काम करना पड़ा।
लिख लिया? थोड़ा जल्दी लिखो,
Done.
हो गया। Next question,
A can do a piece of work in eighteen days and B in twelve days. They start the work together, but B left the work three days before its completion. In how many days will whole be completed?
in how many days will whole work be completed होगा, ठीक है, करेक्शन कर लेना, होल वर्क भी कंप्लीटेड होगा। A can do a piece of work in eighteen days, B in twelve days, ठीक है। ए किसी काम को अठारह दिन में कर सकता है और बी उसी काम को कितने दिन में कर सकता है, बारह दिन में कर सकता है। They started the work together, दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं, बट लेकिन B left the work before three days its completion, लेकिन काम समाप्त होने से तीन दिन पहले बी काम छोड़कर चला जाता है। काम समाप्त होने से तीन दिन पहले बी काम छोड़कर चला जाता है। तो कह रहा है in how many days will the whole work be completed, तो पूरा काम कितने दिन में पूरा होगा। करो,
सर ये कौन सी ईयर में आया?
सॉरी
ये कौन सी ईयर में आया?
ये तो पूछा हुआ है लेकिन अभी नहीं पूछा हुआ है, दो हज़ार उन्नीस में नहीं पूछा था ऐसा क्वेश्चन, दो हज़ार उन्नीस cgl में नहीं पूछा ना chsl में पूछा है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो पीछे से पूछते हैं ना कंप्लीशन से पहले काम छोड़ कर गए तो थोड़ा सा अलग हो जाता है टाइप।
आ जाओ, होगा नहीं। ए कितने दिन में कर सकता है काम को? ए कितने दिन में कर सकता है? एटीन डेज में।
Days
B कितने दिन में कर सकता है? Twelve days. Okay, तो कितना काम मान ले हम टोटल? टोटल कितना काम मान ले हम? Six sorry thirty six. A कितना काम करेगा? टू। बी कितना करेगा? थ्री। हाँ, तो कोई डाउट? अब बी कितने दिन बाद, कितने दिन पहले छोड़कर गया था ये तो पता है हमें तीन दिन, लेकिन काम कितने दिन में खत्म हुआ ये भी तो नहीं पता। तो हम कैसे मान ले कितने दिन बी ने काम किया? तो हम लेट कर लेते हैं कि let the work be completed in x days, कि हमारा जो वर्क था वो कितने दिन में कंप्लीट हुआ? एक्स डेज में। ठीक है, तो ए प्लस बी ने कितने दिन काम किया, ए ने कितने दिन काम किया? ए पूरे टाइम काम करता रहा, ए छोड़कर गया काम को नहीं गया, तो ए कितने दिन काम किया होगा? एक्स डेज किया होगा। और बी ने कितने दिन काम किया? बी काम खत्म होने से तीन दिन पहले छोड़कर गया, तो x minus three, total x days काम चला, तीन दिन पहले छोड़कर गया था तो एक्स माइनस थ्री डेज काम किया।
minus three.
ठीक है, ए एक दिन में कितना काम करता है? दो काम करता है। बी कितना काम करता है? थ्री काम करता है।
Three
ठीक है, तो ए कितना काम कर लेगा टोटल? टू एक्स काम कर लेगा। बी कितना काम करेगा?
nine nine.
Three से एक्स को मल्टीप्लाई करोगे थ्री एक्स, और यहाँ मल्टीप्लाई करोगे माइनस नाइन, और इस तरह से टोटल दोनों मिलकर कितना काम करेंगे जो हमारे यहाँ था थर्टी सिक्स। क्या आप मेरी बात को समझ पाए?
Yes sir.
इन दोनों को प्लस कर दोगे कितना आ जाएगा? फाइव एक्स, और ये नाइन इधर जाके माइनस हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, सॉरी इधर माइनस उधर जाके प्लस हो जाएगा, कितना हो जाएगा? फोर्टी फाइव। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? Nine days. ये हमारा टोटल काम कितने दिन चला होगा? Nine days. तो हमसे पूछा क्या था? यही पूछा था, हाँ, ये नाइन डेज हमारा आंसर हो गया। एक बार इसे लिखो, फिर मैं एक दूसरा आपको मेथड बताता हूँ इसे करने का। सॉरी, हाँ ये हो गया, नाइन आंसर आ गया। हमने यही तो लेट किया था कि वर्क कितने दिन में कंप्लीट।
हो गया।
बहुत बढ़िया, ठीक है। तो दूसरा देखो कैसे करेंगे।
So this is our last question.
देखो हमें टोटल कितना काम करवाना था, थर्टी सिक्स, और ए और बी दोनों काम करना शुरू कर रहे थे, ठीक है। बी कितने दिन का, पहले काम छोड़कर जा रहा था, बी थ्री डेज बिफोर, तीन दिन पहले काम छोड़कर जा रहा था। इसे क्या करवा लो, इसे रोको और इससे तीन दिन क्या करवाओ, काम करवा लो। इसे रोको और तीन दिन एक्स्ट्रा, तो ये तीन दिन जो काम करे वो क्या हो जाएगा, एक्स्ट्रा हो जाएगा।
Hmm.
एक्स्ट्रा अगर हो गया तो इसे क्या करना पड़ेगा, तीन दिन में कितना काम करेगा भाई, एक दिन में तीन काम करता है तो नाइन वर्क एक्स्ट्रा हो जाएगा।
Nine days.
तो यहाँ नाइन क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, क्योंकि ये एक्स्ट्रा काम तो हो जाएगा। अगर ये तीन दिन पहले काम छोड़कर चला जाता तो हमारा काम पूरा थर्टी सिक्स ही होता, तो ये कितना आ गया, प्लस फोर्टी फाइव। अब ये दोनों मिलकर कितना काम करते हैं एक दिन में, Three और टू फाइव, फाइव से इसे डिवाइड कर दो, कितना आ गया, Nine.
Five. Nine.
Nine days में हमारा काम क्या होगा, कंप्लीट हो जाएगा। क्या आप इस बात को समझ पाए? इस पे हम और क्वेश्चन करेंगे, लेकिन वो हम कब करेंगे?
Next class.
बहुत बढ़िया, बहुत समझदार। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।